ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती आज 10 जून 2023 बावा के महावाक्य मीठे बच्चे असरीरी बनने की ड्रिल नंबर वन ड्रिल है इससे वायू मंडल में सन्नाटा च्छा जाता है बाप का डाइरेक्शन है इसी ड्रिल का अभ्यास करो प्रश्न है दुनिया के अनेक विगनों के बीच में रहते हुए एकरस और खुशी में कौन रह सकते हैं उत्तर है जो किसी भी विगन की परवा नहीं करते तुम्हारे दुसमन तो अनेक हैं विगन डालेंगे कलंक लगाएंगे गाली देंगे लेकिन याद रहे कि कलंक लगने से ही तुम कलंगी घर बनते हो कहते हैं स्रीक्रेस ने चौत का चंद्रमा देखा इसलिए उस पर कलंक लगे लेकिन अभी तुम बच्चों पर बहुत कलंक लगते हैं अन्त में तुम कहेंगे हे भारतवासियों देखो तुमने बहुत कलंक लगाए और हम अभी कलगी कलगी धर बनते हैं ओम शान्ती बच्चों प्रती सिवबावा का फर्मान है सिवबावा कहते हैं मैं ड्रिल टीचर हूँ न कहते हैं असरीरी भव बच्चे स्वधर्म में टिक जाओ मनमना भव मा में कम याद करो ये तो जानते हूँ अब धर्म की गलानी है गीता में है यदा यदाई धर्मश्य ये शलोक जन्म जन्मांतर हम गाते आए है जब से भक्ती माग शुरू हुआ गीता का पाठ करते आए है सिवावा की पूजा करते आए है वही सिवावा अब कहते हैं मा में कम याद करो तुम पर फिर से माया का परचाया पढ़ गया है अब मैं आया हूँ माया पर जीत पहनाने के लिए इसलिए मनमना भव क्योंकि तुम को वापिस जाना है मेरे परमधाम में अगर स्रीकरष्ण होता तो कहते मद्या जीत भव स्रीकरष्ण को क्रष्णपुरी में याद करो ज्यान का दाता कोई स्रीकरष्ण नहीं है वे तो है शिव शिव की ही पूजा होती है उनको परमात्मा कहा जाता है तो हम आत्माओं को वहाँ जाना है इसलिए बाबा ड्रिल सिखलाते हैं यह है नंबर वंड्रिल, मनमना भव, असरीरी भव तुम सब भ्रामण उनको याद करेंगे अगर कोई शूद्र यहां और कोई ख्यालात में बैठा होगा तो वायू मंडल को खराब कर देगा उस एक को जब सभी याद करेंगे तो सन्नाटा चा जाएगा जैसे कोई मरता है तो सन्नाटा हो जाता है आत्मा के असरीरी होने का प्रभाव पढ़ता है तो अब बाबा कहते हैं तुम सब आत्माओं को वापिस ले जाओंगा काल तो एक आत्मा को ले जाता है मैं तो कालों का काल हूँ, मैं सब को लेने आया हूँ और मैं आता हूँ साधरन ब्रह्मातन में मैं मनुष्य स्रस्टी का बीज रूप चैतन्य हूँ मैंने ही गीता सुनाई थी देखो तुम्हारे पर अब कलस रखा है न स्रीक्रस्न की गोपियों को भी कलस दिखाते हैं कहते हैं स्रीक्रस्न ने मटकी तोड़ी अब वैं मटकी का है कि तुम्हारे सिर पर जो विकारों की मटकी है उनको तोड़ते हैं और ग्यान अमरत का कलस देते हैं बाकी सत्युक में थोड़े ही कोई ऐसी बात हो सकती है गोपियां तुम हो गोपी वल्लब की गोपियों पर जो जहर का कलस था वे फोड ग्यान अमरत का कलस रखते हैं तो इसमें बुद्धी बहुत अच्छी चाहिए तब धारणा से धारणा हो सकेगी गोपियों का वल्लब तो है सिव बाबा स्री क्रस्न को वल्लब नहीं कह सकते लिखा है कि गोपियों को भगाया अब बाब थोड़े ही भगाएंगे ये तो काईदा नहीं है बाबा समझाते हैं जब कोई आत्मा कहे कि सिवो हम तो बोलो कि एक तरफ कहते हो महात्मा यानि महान आत्मा फिर अपने को परमात्मा अत्वा शिवो हम क्यों कहते हो महानात्मा तो पवित्रात्मा ठेरे ये राज समझाना है इसको ज्ञान का धर्म युद्ध कहा जाता है उन्हों के पास है सास्त्रों की मत और तुमारे पास है श्रीमत बाबा कहते हैं मैं आता ही तब हूँ जब राजयोग सिखलाना है भारत के उपर ही ये सारा खेल है हीरो हीरोईन का पार्ट भारत वासियों को मिला हुआ है वास्तम में वंदे मातरम भी इन माताओं को कहा जाता है वे लोग तो भूमी को मातरम कहते हैं भूमी तो तत्व है उनको थोड़े ही माता कहा जा सकता है इस धरनी में रहने वाली तुम माताएं हो तुमको वंदे मातरम कहा जाता है वे भूमी को वंदे मातरम कहते हैं तो भूत पूजा हो गई अभी तुम बच्चे योगबल से अपनी बादशाही लेते हो सब मेहनत करते रहते हैं पवित्र बन बादसाही लेने के लिए जिस तरफ साक्षात सर्व समर्थ सर्व शक्तिमान है उनकी ही जीत होनी है परमात्मा की महिमा बिलकुल अलग है वे आकर ड्रिल सिखलाते हैं कि मा में कम याद करो और सब तुमको दुख देने वाले हैं सभी दुस्मन बन विग्न डालते हैं ये कोई नई बात नहीं है हमको कोई दुनिया की परवा थोड़े ही है स्रीक्रस्न के लिए कहते हैं चौथा चौथ का चंद्रमा देखा तब इतनी गाली खाई कलंक जिन पर लगते हैं वही फिर कलंगी धर बनेंगे फिर अंत में कहेंगे अरे भारतवासियों तुमने हमें कितनी गाली दी देखो हम ये बन रहे हैं राज भागे ले रहे हैं लड़ाई के मैदान पर तो बहुत सहन करना पड़ता है तो जो राज भाग्य देते हैं उन पर बलिहार जाना पड़ता है ये सिवबावा समझा रहे हैं ये दादा अपने को भगवान नहीं समझते हैं इसलिए सिवबावा कहते हैं बच्चे ये तुम्हारा कल्प कल्प का पाठ है तुम भी कहेंगे जब-जब धर्म की गलानी होती है तब बाबा आते हैं अब बाबा आया हुआ है और हम बाबा से वर्षा ले रहे हैं निमंत्रन पत्र में भी लौकिक बाप के हद के वर्से और पारलौकिक बाप के वर्से वाली पॉइंट बहुत अच्छी लिखी हुई है बेहद के बाप से ही बेहद का वर्सा मिलता है लक्षमी नारायन को बेहद का वर्सा किस ने दिया तो बाबा ने तो ये सब समझने की बातें हैं हमारा ये सितम रहसेहन करने का भी पार्ट है 21 जन्मों के लिए बादसाई मिलती है तो इसमें मेहनत करनी पड़ती है गाया जाता है सन सोज फादर स्टुडेंट सोज टीचर अब तुमारा रियल पार्ट है तुम समझा सकते हो वही हमारा बाप टीचर सत्गुरु है वही मनुष्य स्रष्टी का बीज रूप रचैता है सब जीवा अत्माओं का बाप है उनको सर्व्यापी कैसे कहेंगे बाप तो उपर रहने वाला है तब तो दुख में उनको याद करते हैं वह आते तब हैं जब धर्म गलानी होती है बाप कहते हैं हमारी जर्म भूमी भारत के रहवासी जब दुखी होते हैं तब मुझे आना पड़ता है परमात्मा की जर्म भूमी भारत है ये अक्षर कोई के मुख में मुख से कभी निकलेगा नहीं अगर सब परमात्मा हो तो सब की जर्म भूमी भारत होगी बाबा कहते हैं सभी प्रिस्पेक्स प्रिसेप्टर्स को मैं मुक्ती धाम ले जाता हूँ जब उन्हों को ये मालुम पड़े कि हमको मुक्ती देने वाला बाबा है वे भारत में जन्म लेते हैं तो भारत बहुत बड़ा भारी तीर्थ बन जाए समझो, सभी को मालुम पड़े परंतु आ कैसे सकें सभी तो भारत में आ न सके इतना तो अन नहीं है भारत में ये सुनकर बहुत बहुत खुश होंगे कि ओहो हमारा बाबा जो इन गुरुओं आदी को भी मुक्ती देते हैं उनका जन भारत में होता है। पहचानेंगे तो नौलेज से ना और क्या देखेंगे। ब्रामडों में जब किसकी सोल आती है तो उनके भी बोलने से पहचानते हैं ना। बिगर बोलने पहचानना पहचान कैसे हो सकती। बात करने से मालूम पड़ेगा बरोबर फलानी आत्मा है। सिवावा भी जब नौलेज दें तब समझें कि सिवावा बोलते हैं। ज्यान ये तो दे न सके। ये सिवाव बाब के कोई समझा न सके। कभी-कभी कोई कहते हैं हम सिवावा से बात करें परनतु उनको पहचानें के कैसे। समझ भी नहीं सकेंगे। बुधी से समझना चाहिए कि ये नौलेज बाबा के सिवावा कोई दे नहीं सकता। देखो कहां कहां बच्चियां बिगर देखे तडफ रही हैं सिवावा से मिलने जरूर उनकी ताकत है जो खीचती है कशिश होती है तो उन्हों को सफेद पोश का साक्षत कार कराते हैं इसलिए बावा कभी हमारी ड्रेस बदलने नहीं देते हैं तो उनकी नौलेज से मालूम पड़ता है बहुतों को भिन भिन प्रकार के साक्षत कार भी होते हैं परन्तु उनसे क्या फायदा तुम्हारा काम नौलेज से है ये नौलेज कोई दे न सके तो ये सारा गुप्त पाठ हुआ कहते हैं मैं आत्मा का रूप धारण कर इसमें प्र हम थोड़े जानते थे बाबा देखो कितनी कमाल करते हैं कहते हैं मुझे अपना वारिस पनाओ मैं तुम्हारी इतनी सेवा करूंगा जो तुम्हारा बच्चा भी कभी नहीं कर सकेगा मैं तुमको 21 जन्म के लिए राज्य भाग्य दूंगा फिर भी अगर वारिस बना बना वे तो तकदीर कहा जाता है तुम बच्चियां जानती हो हम सिवावा से वर्सा लेने के लिए यहां आए हैं सिवावा को और वैकुंट को तुम सिवाए दिव्य द्रश्टी के देख न सको जान तो बिल्कुल किलियर मिल रहा है ना हमको बाबा राजियोग सिखलाते हैं उ को भी पड़ाई से मिलती है कोई भी राजियोग सिखला न सके हम नर से नारायण बनते हैं यह राजियोग सिखलाते ही अंत में है तब तो फिर सत्योग में राजा रानी बनेंगे यह मूसलों की लडाई प्रसिद्ध है गीता से देवी देवता धर्म की स्थापना हुई उस समय तो और कोई धर्म था नहीं वे सब कहां गए विनास हुआ बिल्कुल सहज बात है ट्रेन में तो तुम बच्चे बहुत सर्विस कर सकते हो फिर भी प्रजा तो बन जाएगी गाड़ी का डिबबा ही तुम्हारी प्रजा बन जाएगी बैठ कर सुनेंगे तो उनको बहुत अच्छा लगेगा लिटरेचर हाथ में होना चाहिए साथ में लाडला स्रीक्रस्न भी होना चाहिए अच्छा मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग रुखानी बाप की रुखानी बच्चों को नमस्ते धारना के लिए मुख्यसार पहला है 21 जन्मों की तकदीर बनाने के लिए सिवावा को अपना वारिस बनाना है हर कर्म से बाप टीचर सत्गुरू तीनों का शो करना है दूसरा है ज्यान कलियर मिल रहा है इसलिए साक्षात कार की आस नहीं रखनी है साक्षात सर्व समर्थ बाप हमारे साथ है इसलिए विगनों से घबराना नहीं है वर्दान है मेरा बाबा के इसमर्ती स्वरूप द्वारा समर्थियों का अधिकार प्राप्त करने वाले समर्थ आत्मा भव कल्प पहले की समर्ती आते ही बच्चे कहते हैं तुम मेरे हो और बाप कहते तुम मेरे हो इस मेरे पन की समर्ती से नया जीवन नया जहान मिल गया और सदा के लिए मेरा बाबा इस इसमर्ती स्वरूप में टिक गए इसी इसमर्थी के रिटर्न में समर्थी स्वरूप बन गए जो जितना इसमर्थी में रहते हैं उतना उन्हें समर्थियों का अधिकार प्राप्त होता है जहां इसमर्थी है वहां समर्थी है थोड़ी भी विसमर्ती है तो व्यर्थ है इसलिए सदा इसमर्ती स्वरूप सो समर्थ स्वरूप बनो सिलोगन है हाड वर्कर के साथ साथ इस्थती मैं भी सदा हाड बनो अच्छा ओम शान्ति माते स्वरी जी के मधुर महावाक्य स्रश्टी की आदी कैसे होगी बहुत मनुष्य ये प्रश्ण पूछते हैं कि परमात्मा ने स्रष्टी कैसे रची है आदी में कौन सा मनुष्य रचा अब उसका नाम रूप समझना चाहते हैं अब उस पर उन्हों को समझाया जाता है कि परमात्मा ने स्रष्टी की आदी ब्रह्मा तन से ही की है पहला आदमी ब्रह्मा रचा है तो जिस परमात्मा ने स्रश्टी की आदी की है तो अवश्य परमात्मा ने भी इस स्रश्टी में अपना पाट अवश्य बजाया है अब परमात्मा ने कैसे पाट बजाया पहले तो परमात्मा ने स्रश्टी को रचा उसमें भी पहले ब्रह्मा को रचा तो गोया पहले ब्रह्मा की पवित्रा आत्मा हुई वही जाकर स्रीक्रश्न बनी उसी तन द्वारा फिर देवी देवताओं के स्रस्टी की स्थापना की तो देवी स्रस्टी की रचना ब्रह्मा तन द्वारा कराई तो देवी देवताओं का आदी पिता ठेरा ब्रह्मा ब्रह्मा सो श्रीक्रस्ण बनता है वही श्रीक्रस्ण का फिर अंत का जन्म ब्रह्मातन है अब ऐसे ही स्रश्टी का नियम चलता आता है अब वही आत्मा सुख का पाठ पूरा कर दुख के पाठ में आती है तो रजो तमू अवस्ता पास कर फिर सूद्र से ब्रामण बनते हैं तो हम है ब्रह्मा वन्षी सो शिव वन्षी सच्चे ब्रामण अब ब्रह्मा वन्षी उसको कहते हैं जो ब्रह्मा के द्वारा अविनासी ज्यान लेकर पवित्र बनते हैं तो इससे सिद्ध है कि इस रश्टी का आधी पिता है बाबा ब्रह्मा अच्छा ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती